जय हिंद एवरीवन, मैं चंद्र प्रकाश स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel CP Singh official the agri master पर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे 35 मोस्ट इंपोर्टेंट General Agriculture के वन लाइनर क्वेश्चंस को। ये जो प्रश्न है सभी कृषि परीक्षाओं के लिए बड़े ही इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। तो मैं बिना आपका समय बर्बाद किए वीडियो को करूंगा स्टार्ट। बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर पहली बार आए हुए हैं तो, और अगर हमारे रेगुलर सब्सक्राइबर हैं तो आप अपनी राय ज़रूर हमें कमेंट में दें और वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ साझा कर दें, जिससे वो भी इस वीडियो को देखकर अपनी स्टडीज़ को आगे बढ़ा सकें। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहला प्रश्न है हमारे सामने, कच्चे दूध को कितने समय में, कितने समय के लिए सुरक्षित रखा जा सकता है? जो कच्चा दूध होता है उसे कितने समय के लिए सुरक्षित रखा रखा जा सकता है? तो भैया देखो, इसे हम छः से आठ घंटे के लिए सुरक्षित रख सकते हैं। और ये भी आप ठंडे जगह पर फ्रीजर वगैरह में रखकर या उस तरीके से रख सकते हैं, नहीं तो ये जल्दी ख़राब हो जाता है कच्चा दूध। सर्दियों में तो आप रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर गर्मियों में अगर रखोगे कच्चे दूध को ओपन में तो फट जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, वे प्रोटीन। वे प्रोटीन कौन से होते हैं? तो वे प्रोटीन जो होते हैं वो कैसीन और एल्ब्यूमिन, ये दो प्रोटीन जो हैं वे प्रोटीन कहलाते हैं। इसके बाद तीसरा प्रश्न है, किसान क्रेडिट कार्ड की वैधता कितने वर्षों के लिए होती है? तो किसान क्रेडिट कार्ड जो होता है उसकी वैलिडिटी पाँच साल की होती है। अब चौथा प्रश्न है, भारत पूरे विश्व में फलों के उत्पादन में कितने नंबर पर आता है? तो भैया देखो, पहले नंबर पर चाइना आता है, दूसरे में इंडिया आता है। अगला प्रश्न है पांचवा, भारत पूरे विश्व में आम, केला तथा अनार के उत्पादन में किस नंबर पर आता है? तो ये पहले नंबर पर आता है, आम, केला और अनार के उत्पादन में फर्स्ट पोजीशन पर है इंडिया। इसके बाद है आपका छठवां प्रश्न, एक लीटर भैंस के दूध का भार कितना कितना होता है? तो एक लीटर भैंस के दूध का जो भार होता है वो एक हज़ार तीस ग्राम होता है। इसके बाद सातवां प्रश्न है, किस पशु के दूध का रंग सर्वाधिक पीला होता है? तो विदेशी गाय जो होती है, जैसे जर्सी गाय हो गई, तो इनका जो दूध का रंग होता है वो पीला होता है। इसके बाद आठवां प्रश्न है, पेट्रोलियम पदार्थों की बचत के लिए जो संगठन बनाई गई है, एक रिसर्च एसोसिएशन बनाया गया है, तो उस रिसर्च एसोसिएशन का हमें यहाँ पे नाम बताना है। उसका नाम जो है पीसीआरए, यानी petroleum conservation research association, petroleum conservation research association. इसके बाद अगला प्रश्न है, किसान कॉल सेंटर का नंबर क्या है? तो किसान कॉल सेंटर का नंबर है अठारह सौ एक सौ अस्सी पंद्रह सौ तिरपन।
इसके बाद जो दसवां प्रश्न है वो है हमारे सामने, जलपरिया किसकी एक किस्म है? जो जलपरिया है वो धान की किस्म है, धान की वैरायटी है। इसके बाद ग्यारहवां प्रश्न है, हमारे देश में लगभग कितने प्रतिशत फल एवं सब्जियां बर्बाद हो जाते हैं? तो 25 से 30 परसेंट फल और सब्जियां हमारे देश के अंदर बर्बाद हो जाते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, मोरी कल्चर किससे रिलेटेड है? तो मोरी कल्चर जो है वो सहतूत की खेती से रिलेटेड है, यानी जो सहतूत कल्टीवेशन है, मलबेरी कल्टीवेशन है, उसे हम मोरी कल्चर बोलते हैं। इसके बाद तेरहवां प्रश्न है, भेड़ की सबसे लंबी ऊन देने वाली नस्ल कौन सी है? सॉरी, तो ये जो है लेसेस्टर, लेसेस्टर नाम की जो भेड़ है, वैरायटी की भेड़ है, किस्म की भेड़ है, नस्ल की भेड़ है, तो वो जो है सबसे लंबी। इसके बाद जो चौदह नंबर का प्रश्न है वह है, श्वेत क्रांति के तहत विदेशों से प्राप्त वस्तु का आदान प्रदान कौन करता है? तो ये करता है आईबीसी। इसके बाद अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। पंद्रहवां प्रश्न है, दुग्ध उत्पादन बढ़ाने हेतु इंडो स्विस प्रोजेक्ट कहाँ शुरू किया गया? तो जो इंडो स्विस प्रोजेक्ट है ये केरला के अंदर स्टार्ट किया गया था। अब अगला प्रश्न है हमारे सामने, खीस में प्रोटीन की मात्रा कितनी होती है? तो खीस में जो प्रोटीन होती है वो साढ़े सत्रह परसेंट होती है। अब खीस तो आप जानते ही होंगे, नहीं जानते तो बता देता हूँ। खीस जो अगर कोई गाय या भैंस फर्स्ट मतलब जो गाय या भैंस है उसने बच्चा दिया है, बच्चा जो दिया है उसने गाय या भैंस ने, तो उसके तीन से चार दिन तक ये जो हम बोलते हैं ना गांव देहात में बोलते हैं पेवसी वाला दूध या फिर बोलते हैं कीला दूध, तो वो जो मिल्क होता है उसे खीस बोलते हैं। तो ये खीस में जो खीस होती है इसमें साढ़े सत्रह परसेंट जो है प्रोटीन पाया जाता है। इसके बाद सत्रहवां प्रश्न है, परमाणु बम किससे आधारित है? जो परमाणु बम है, ये ये जो परमाणु बम है वो नामकीय नाभिकीय विखंडन से रिलेटेड है। जो नाभिकीय विखंडन है उस पर आधारित है, उस पर बेस पर बनाई गई है एटम बम। इसके बाद अठारहवां प्रश्न है, केंद्रीय भेड़ प्रजनन फार्म कहाँ है? तो केंद्रीय भेड़ प्रजनन फार्म है वो हिसार के अंदर है, हिसार में है। हमारे देश में सर्वाधिक बकरी कहाँ पाई जाती है? उन्नीसवां प्रश्न है हमारे हमारे सामने। तो हमारे देश में सर्वाधिक बकरी जो पाई जाती है वो बिहार में पाई जाती हैं। इसके बाद बीसवां प्रश्न है, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? तो राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी, सॉरी ईस्वी नहीं, उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी, सन उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी। इसके बाद इक्कीसवां प्रश्न है, रेगिस्तान का जहाज किसे बोलते हैं? तो रेगिस्तान का जहाज है वो ऊंट को कहा जाता है। इसके बाद बाईसवां प्रश्न है, भारतीय डेयरी नगर निगम की स्थापना कब हुई? ये जो भारतीय डेयरी नगर निगम है इसकी स्थापना 1970 में हुई थी। इसके बाद तेईसवां प्रश्न है, भारत में मक्का का आगमन कब हुआ? तो भारत में मक्का जो है सोलहवीं शताब्दी में आई थी। इसके बाद चौबीसवां प्रश्न है, मृदा में फास्फोरस का स्रोत। ये जो मृदा है, मृदा में फास्फोरस का स्रोत क्या है? मृदा फास्फोरस का स्रोत स्रोत जो है वो एपिटाइट खनिज है।
इसके बाद पच्चीसवां प्रश्न है, राजेंद्र क्रांति किससे रिलेटेड रिलेटेड है? तो राजेंद्र क्रांति जो है वो मैं सॉरी क्वेश्चन गलत पढ़ दिया मैंने। राजेंद्र क्रांति किसकी किस्म है? तो राजेंद्र क्रांति जो है वो किस्म है, वो मेथी की किस्म है। हमने थोड़ा प्रश्न को गलत पढ़ दिया, माफ़ी चाहेंगे। राजेंद्र क्रांति जो है मेथी की किस्म है। अगर आपको यही प्रश्न क्विज फॉर्मेट में चाहिए या रील्स के थ्रू चाहिए तो आप इंस्टाग्राम विजिट कर सकते हैं, CP Singh official the agri master, और वहाँ पर लोगो जो है ये वाला दिखेगा आपको चैनल को पहचानने के लिए, तो आप इस लोगो को देख करके वहाँ पर जा सकते हैं। इसके बाद छब्बीसवां प्रश्न है, सुनहरी क्रांति किससे रिलेटेड है? सुनहरी क्रांति जो है फल उत्पादन से रिलेटेड है। इसके बाद सत्ताईसवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का कानपुर क्यों प्रसिद्ध है? तो भैया उत्तर प्रदेश के कानपुर में चमड़ा उद्योग बहुत ज़्यादा है, तो चमड़ा उद्योग के लिए फेमस है। इसके बाद अट्ठाईसवां प्रश्न है, पूसा अरुणिमा, पूसा अरुणिमा जो है किसकी संकर किस्म है, यानी हाइब्रिड किस्म है वो किसकी है? तो पूसा अरुणिमा जो है वो आम की हाइब्रिड किस्म है। इसके बाद उनतीसवां प्रश्न है, चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश चीन है और क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत है। भारतीय कैमाच के सॉरी भारतीय कैमाच में कौन सा रसायन पाया जाता है? जो भारतीय कैमाच होती है उसमें कौन सा केमिकल है? तो इसमें केमिकल जो है एल डोपा, एल डोपा नाम का केमिकल है जो इसके अंदर पाया जाता है कैमाच के। इसके बाद इकतीसवां प्रश्न है, लाख बनाने में कितने माह का समय लगता है? तो लाख बनाने में छः माह लग जाते हैं, छः महीने। बत्तीसवां प्रश्न है, नीली क्रांति किससे रिलेटेड है? नीली नीली क्रांति जो है वो किससे संबंधित है? नीली क्रांति जो है मत्स्य पालन, मछली पालन से रिलेटेड है। इसके बाद तैंतीसवां प्रश्न है, भारत में कॉफी की कौन सी किस्म सबसे अधिक उगाई जाती है? भारत में कॉफी की जो किस्म है सबसे ज़्यादा उगाई जाती है वो अरेबिका, अरेबिका टी भारत में, सॉरी कॉफी भारत में बहुत सबसे ज़्यादा उगाई जाती है। इसके बाद चौंतीसवां प्रश्न है, अंडे का छिलका ऊपरी परत जो होती है वो किसकी बनी होती है? ये होती है कैल्शियम कार्बोनेट की, ठीक है। इसके बाद आपका पैंतीसवां प्रश्न है, ललित किसकी एक उत्तम किस्म है? ललित, ललित जो है अमरूद की एक उत्तम किस्म है भैया। तो इस वीडियो के अंतर्गत हमने आपको 35 प्रश्न डिलीवर किए हुए हैं। ये 35 प्रश्न हैं, बड़े ही इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। इनमें से हर परीक्षा में जो कृषि से रिलेटेड है उसमें कोई ना कोई प्रश्न आया हुआ है और सारे के सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। तो आप इन्हें सही तरीके से याद करें, तैयार कर लें, क्योंकि इसमें से कोई ना कोई प्रश्न तो आपके एग्जाम में ज़रूर फंसेगा। तो भाई अब आपसे चाहते हैं हम वीडियो पर सपोर्ट, वीडियो पर सपोर्ट कैसे करोगे? चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को शेयर करके और वीडियो को लाइक करके, इस प्रकार से आप सपोर्ट करोगे। तो भाई इस वीडियो में इतने ही प्रश्न थे, मिलेंगे आपसे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।